दूसरा राजा पाँच का पंद्रह से सत्ताईस तक।
तब वह अपने सब दल सल सब दल बल समेत परमेश्वर के भक्त के यहाँ लौट आया और उसके सम्मुख खड़ा होकर कहने लगा, सुन, अब मैंने जान लिया है कि समस्त पृथ्वी में इस्राएल को छोड़ और कहीं परमेश्वर नहीं है, इसलिए अब अपने दास की भेंट ग्रहण कर। एलीशा ने कहा, यहोवा जिसके सम्मुख में उपस्थित रहता हूँ, उसके जीवन की शपथ मैं कुछ भेंट ना लूँगा। और जब उसने उसको बहुत विवश किया कि भेंट को ग्रहण करे, तब भी वह इनकार करता ही रहा। तब नामान ने कहा, अच्छा तो तेरे दास को दो खच्चर मिट्टी मिले, क्योंकि आगे को तेरा दास यहोवा को छोड़ और किसी ईश्वर को होम बलि व मेल बलि ना चढ़ाएगा।
नीचे पढ़ते जाओ।
एक बात तो यहोवा तेरे दास के लिए क्षमा करे कि जब मेरा स्वामी रिम्मोन के भवन में दंडवत करने को जाए और वह मेरे हाथ का सहारा ले, यो मुझे भी रिम्मोन के भवन में दंडवत करनी पड़े, तब यहोवा तेरे दास का यह काम क्षमा करे कि मैं रिम्मोन के भवन में दंडवत करूँ। उसने उससे कहा, कुशल से विदा हो। वह उसके यहाँ से थोड़ी दूर चला गया था कि परमेश्वर के भक्त एलीशा का सेवक गेहजी सोचने लगा कि मेरे स्वामी तो उस अरामी नामान को ऐसे ही छोड़ दिया है कि जो वह ले आया था उसको उसने ना लिया, परंतु यहोवा के जीवन की शपथ मैं उसके पीछे दौड़कर उसमें से कुछ ना कुछ ले लूँगा। तब गेहजी नामान के पीछे दौड़ा और नामान किसी को अपने पीछे दौड़ता हुआ देखकर उससे मिलने को रथ से उतर पड़ा और पूछा, सब कुशल क्षेम तो है? उसने कहा, हाँ सब कुशल है, परंतु मेरे स्वामी ने मुझसे यह कहने को भेजा है कि एप्रैम के पहाड़ी देश से भविष्यद्वक्ताओं के चेलों में से दो जवान मेरे यहाँ अभी आए हैं, इसलिए उनके लिए एक किक्कार चांदी और दो जोड़े वस्त्र दे। नामान ने कहा, दो किक्कार लेने को प्रसन्न हो। तब उसने उससे बहुत विनती करके दो किक्कार चांदी अलग थैलियों में बांधकर दो जोड़े वस्त्र समेत अपने दो सेवकों पर लाद दिए और वे उन्हें उसके आगे आगे ले चले। जब वह टीले के पास पहुँचा तब उसने उन वस्तुओं को उनसे लेकर घर में रख दिया और उन मनुष्य को विदा किया और वे चले गए। और वह भीतर जाकर अपने स्वामी के सामने खड़ा हुआ। एलीशा ने उससे पूछा, हे गेहजी, तू कहाँ से आता है? उसने कहा, तेरा दास तो कहीं नहीं गया। उसने उससे कहा, जब वह पुरुष इधर मुँह फेर कर तुझसे मिलने को अपने रथ पर से उतरा, तब वह पूरा हाल मुझे मालूम था। क्या यह समय चांदी व वस्त्र व जलपाई व दाख की बारियाँ, भेड़ बकरियाँ, गाय बैल या दास दासी लेने का है? इस कारण से नामान का कोढ़ तुझे और तेरे वंश को सदा लगा रहेगा। तब वह हिमसा श्वेत कोढ़ी होकर उसके सामने से चला गया।
देखिए, गेहसी के घर में, उसके नीचे लिखा है ना, उनका खानदान में क्या क्या लिखा है तुम्हारा?
इस कारण से नामान का कोढ़ तुझे और तेरे वंश को सदा लगा रहेगा।
हाँ, वंश को आशीष मिल गया। कौन सा आशीष मिल गया? कोढ़ का। बाप ने किया है। यहोवा का दास एलिशा बोला मैं कुछ भी नहीं लूँगा, लेकिन नामान ने बोला मैं जरूर कुछ लेगा। इस बात को समझना है तो एलिशा के बारे में थोड़ा सा हम देखते हैं। एलिशा कैसा था एलिया के साथ में। आ, एलिशा कैसा व्यक्ति था करके हम पढ़ते हैं। पहला राजा उन्नीस का उन्नीस से इक्कीस तक पढ़िएगा।
तब वह वहाँ से चल दिया और शापात का पुत्र एलीशा उसे मिला, जो बारह जोड़ी बैल अपने आगे किए हुए आप बारहवीं के साथ होकर हल जोत रहा था। उसके पास जाकर एलिया ने अपनी चद्दर उस पर डाल दी। तब वह बैलों को छोड़कर एलिया के पीछे दौड़ा और कहने लगा, मुझे अपने माता पिता को चूमने दे, तब मैं तेरे पीछे चलूँगा। उसने कहा, लौट जा, मैंने तुझसे क्या किया है? तब वह उसके पीछे से लौट गया और एक जोड़ी बैल लेकर बलि किए और बैलों का सामान जलाकर उनका मांस पका के अपने लोगों को दे दिया और उन्होंने खाया। तब वह कमर बांधकर एलिया के पीछे चला और उसकी सेवा टहल करने लगा।
हालेलुया। इधर मैं एलिया एलिशा को <clears throat> कैसा सेवा के लिए बुलाया। एलिया ने एलिशा के ऊपर चादर डाला। उस वक्त एलिशा क्या कर रहा था? बारह जोड़े बैल के साथ जोत रहा था। उन्होंने बारहवां जोड़े के साथ पीछे, तो बहुत बड़ा अच्छा किसान, अच्छा काम करने वाला था। जब उनको एलिया ने बुलाया या चादर डाल दिया, उस, उस समय चेला बनाने के लिए ऐसा चादर तो निशान ऐसा होता है, तो उन्हें एकदम उसको छोड़कर आ गया। फिर उन्होंने बोला मेरा बाप से मैं मिलकर आने के लिए मुझे मौका दे। उन्होंने जाकर आप पढ़ते जो उसमें से जो बारह जोड़े में से एक जोड़ा बैल को उन्होंने काट दिया और बैल का जो जोतने का सामान, उसका जुआ, बाकी चीजें लेकर खाना पकाया। क्यों जुआ को देकर खाना पकाया? जुआ को लकड़ी की तरह इस्तेमाल क्यों किया? मैं मुड़कर इस काम के लिए दोबारा आना ना।
बाकी लकड़ी उधर नहीं है करके ऐसा नहीं, मैं मुड़कर इस काम के लिए नहीं आऊँगा। मैं हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दिया है, हमेशा के लिए छोड़ा करके बोलते उस करके फिर उधर जाकर फिर क्या करने लगा, इतना बड़ा लीडर एली, एलिया का सेवा करने लगा। क्या करने लगा? एलिया का सेवा। तो इस उन्होंने एलिया का सेवा करते करते आ रहा है। आ, उसका दूसरा राजा दो का एक और दो पढ़िएगा।
जब यहोवा एलिय्याह को बवंडर के द्वारा स्वर्ग में उठाने को था, तब एलिय्याह और एलीशा दोनों संग संग गिलगाल से चले।
हाँ।
एलिय्याह ने एलीशा से कहा, यहोवा मुझे बेतेल तक भेजता है, इसलिए तू यहीं ठहरा रह। एलीशा ने कहा, यहोवा के और तेरे जीवन की शपथ, मैं तुझे नहीं छोड़ने का।
बात, हाँ, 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 दे, हाँ, देखिए अभी एलिया जाने का समय है।
इसलिए वे बेतेल को चले गए।
गिलगाल में उनका अच्छा जगह है, सारे इंतजाम है। एलिया बोल रहे तुम इधर ही ठहरे रहे। तो एलिशा क्या बोलता है, मैं आपको छोड़ने का नहीं। उसका चौथा पढ़िएगा।
और एलिय्याह ने उससे कहा, हे एलीशा,
हाँ,
यहोवा मुझे यरीहो को भेजता है, इसलिए तू यहीं ठहरा रह। उसने कहा, यहोवा के और तेरे जीवन की शपथ, मैं तुझे नहीं छोड़ने का।
हाँ,
सो वे यरीहो को आए।
हाँ, बेदेल से फिर एरिहो। बेदेल अच्छा जगह है, माना हुआ जगह है, परमेश्वर का जगह, नबियों का झुंड वगैरह उधर रहता है बहुत। उधर बड़ा आदमी बनकर आया। उन्होंने बोला नहीं, मुझे ये भी नहीं चाहिए, मुझे बेदेल भी नहीं चाहिए, गिलगाल नहीं चाहिए, मुझे बेदेल भी नहीं चाहिए। हाँ, फिर उसका छह पढ़िएगा।
फिर एलिय्याह ने उससे कहा, यहोवा मुझे यरदन तक भेजता है, सो तू यहीं ठहरा रह। उसने कहा, यहोवा के और तेरे जीवन की शपथ, मैं तुझे नहीं छोड़ने का। सो वे दोनों आगे चले।
हाँ, तो इधर से फिर किधर जा रहे हैं? योर्दान की ओर जाते वक्त उन्होंने बोला तुम इधर रुको। उन्होंने बोला नहीं, मैं आपके पीछे चलूँगा। अभी उसका नौ से चौदह तक पढ़िएगा।
उनके पार पहुँचने पर एलिय्याह ने एलीशा से कहा, उससे पहले कि मैं तेरे पास से उठा लिया जाऊँ, जो कुछ तू चाहे कि मैं तेरे लिए करूँ, वह मांग। एलीशा ने कहा, तुझ में जो आत्मा है उसका दूना भाग मुझे मिल जाए। एलिय्याह ने कहा, तूने कठिन बात मांगी है, तो भी यदि तू मुझे उठा लिए जाने के बाद देखने पाए तो तेरे लिए ऐसा ही होगा, नहीं तो ना होगा। वे चलते चलते बात कर रहे थे कि अचानक एक अग्निमय रथ और अग्निमय घोड़ों ने उनको अलग किया और एलिय्याह बवंडर में होकर स्वर्ग पर चढ़ गया और उसे एलीशा देखता और पुकारता रहा, हाय मेरे पिता, हाय मेरे पिता, हाय इस्राएल के रथ और सवारों। जब वह उसको फिर देख ना पड़ा तब उसने अपने वस्त्र पकड़े और फाड़कर दो भाग कर दिए। फिर उसने एलिय्याह की चद्दर उठाई जो उस पर से गिरी थी, और वह लौट गया और यरदन के तीर पर खड़ा हुआ। और उसने एलिय्याह की वह चद्दर जो उस पर से गिरी थी पकड़कर जल पर मारी और कहा, एलिय्याह का परमेश्वर यहोवा कहाँ है? जब उसने जल पर मारा तब वह इधर उधर दो भाग हो गया और एलीशा पार हो गया।
हाँ देखिए, अब इधर में एलिया बोल रहा है, एलिया देखा तो एलिशा छोड़ने, एलिशा को बेथेल नहीं चाहिए, एरिहो नहीं चाहिए, गिलगाल नहीं चाहिए, पीछे पड़ा हुआ है। तो फिर उन्होंने पूछ रहा है तुमको क्या चाहिए? तब उन्होंने धन दौलत नहीं मांगा, बल्कि बोला तुम्हारे ऊपर का जो शक्ति का दो गुना मुझे दे। तो बोला हाँ, मैं जब उठा लिया जाएगा तुम देखेगा तो तुमको मिल जाएगा। तो उसी मुताबिक ऐसा चलते चलते एली-, एलिया ऊपर जा रहा था, उनका चादर नीचे गिर गया। उस चादर लेकर उन्होंने मारा तो योर्दान दरिया दो हिस्सा हो गया। तो एलिया के अंदर, एलिशा के अंदर में क्या है, गेहसी के अंदर में क्या है, दोनों। गेहसी एलि-, एलिशा का चेला, एलिशा समर्पण किया हुआ चेला है नहीं, पूरा समर्पण किया हुआ चेला। समर्पण किया हुआ चेला के पास रहने वाला का एलिशा का, एली, गेहसी का हालत क्या है, स-, समझ रहा है? तो वचन जानने से, कानून जानने से काफी नहीं, वचन जानने से काफी नहीं, अपने आप का जीवन का, जीवन में क्या आप चाहता है। अच्छा समर्पण किया हुआ एलिशा के साथ रह रहा है गेहसी। नामान आया, बोला, उन्होंने बोला तुम्हारा धन दौलत तुझे, मुझ कुछ भी नहीं चाहिए। बहुत बहुत उन्होंने जबरदस्ती किया, थोड़ा कुछ लेने। एलिया, एलिशा ने बोला मैं तुम्हारा कुछ भी नहीं लूंगा। लेकिन एलिया, एल, गेहसी क्या कर रहा है, मैं उसके पीछे जाकर झूठ बोलकर कुछ लेगा। तो वचन ज्यादा जानने से या पवित्र जगह में रहने से काफी नहीं, अपना समर्पण पर है। अभी सब लोग, आप लोग बहन लोग सोचेंगे जम्मू में पापा के पास रहता हुआ लोगों को कितना वो स्वर्ग में ही वास करते होंगे, क्योंकि वचन उनको बार बार मिलता है जगह जगह में, इनको कितना अच्छा मौका मिलता है। इधर बैठकर भी गेहसी की तरह लोग आराम से बन सकता है। इतना अच्छा वचन के जगह में बैठकर भी क्या कर सकता है।
इस्करियोती यूदा यीशु को पकड़वाया गया। क्या उनको वचन मालूम नहीं था? उनको भी वचन मालूम था। उन्होंने भी जाकर लोगों को चंगा करते हुए चंगा किया था, नहीं किया था? प्रभु जब दो दो करके भेजा, उन्होंने भी जाकर अद्भुत काम किया। और खास तौर पर प्रभु यीशु मसीह का पैसा का रखवाली उन्होंने ही करता था। तो ज्यादा प्रभु उनके साथ में, क्योंकि बाकी चेलों से ज्यादा मिलता जुलता था, क्योंकि पैसा का बात ऐसा ऐसा तो होता। फिर भी वो फांसी डालकर मरना पड़ा। तो मैं ये बात क्यों एलिया, एलिशा का, गेहजी का बात आपके सामने लिया है? वचन जानने से काफी नहीं, आप कितना पवित्र स्थान में रहते हैं उससे काफी नहीं, आपका व्यक्तिगत समर्पण पर कार्य होता है। व्यक्तिगत समर्पण पर। एलिशा जान लिया, मुझे पैसा नहीं चाहिए, मुझे आत्मिक शक्ति चाहिए। इसलिए ना गिलगाल में रुका, ना बेथेल में रुका, ना योर्दा या यरीहो में रुका, चलता रहा। मेरे जीवन में भी कितने आज सेवक लोग, एक बार अमेरिका से, मैंने अमेरिका में जाकर प्रचार किया था, उधर मैं एक कैरो प्रैक्टिस का एक डॉक्टर तिमोथी आगे आए। प्रभु ने उनका, वो बहुत अमीर आदमी है, उधर उनका कलीसिया भी बहुत अमीर कलीसिया है। उन्होंने एक बार आ गया जम्मू में, उन्होंने मुझे फोन, फोन पे बताया, मैं जम्मू में आ रहा हूं, मैं आपके कमरे में रहूँगा। मैं किराए मकान में रह रहा था, उधर शिवनगर में एक चीफ इंजीनियर का मकान था किराए पर, उसमें हम रह रहा था, उसमें चार पाँच कमरे थे, अच्छा मकान था। उधर मैं, उन्होंने बोला मैं आपके कमरे में ही रहना, तो फिर मेरा कमरे में ही उन्होंने पंद्रह दिन रहा, पूरा पंद्रह दिन, सोलह दिन इधर से चले गए। तो उस आदमी एक दिन, बारह दिन या तेरह दिन के बाद में मुझे बोला, सुबह, सुबह के समय आप आए, करीबन दस बज गया होगा, आपको एक आ, मैं मैंने उनको बोला मैं बिजी हूँ, तो आ, मेरे साथ में मैं अंग्रेजी में प्रचार करता हूँ तो इंग्लिश में तर्जमा करने वाला स्टैनली जोसेफ करके अमृतसर का एक भाई था, अच्छी तरह तर्जमा करता था, कम से कम पंद्रह साल से ज्यादा उन्होंने मेरा तर्जमा करता रहा। आ, मैंने स्टैनली जोसेफ को बोल दिया, आप क्या करो, आ, इनको मुझे इतना टाइम नहीं है, इनको बातचीत वगैरह करने का समय में आप करो, खाना खिलाना था। तो इसलिए स्टैनली जोसेफ के साथ घूमता रहा। तो बारह या तेरह दिन में उन्होंने मुझे आकर बोला आप आइए, तो दस बजे मैं जाकर गया, तो उधर में जिधर हम रहते उसके थोड़ा आगे एक जज रहता था, उनके सामने एक बहुत बड़ा प्लॉट था, बहुत बड़ा काफी जगह था, दो तीन तीन चार कनाल जगह होगा।
बहुत जड़ा जगह है। तो उधर में जब मैंने देखा तो उन्होंने कंट्रैक्टर को भी बुला के रखा, पंद्रह बीस लोग भी है, फीते वगैरह, एक बहुत बड़ा नक्शा भी ला के रखा। उन्होंने बोला, देखो ये जगह आपको देने के लिए हम अलबामा का अलबामा का कलिसिया फैसला किया है, तो हम इधर में एक तीन तीन मंजिल मकान बनाएँगे। आ, वो नक्शा वगैरह अमेरिका में बना के लेके आया। निचले ग्राउंड फ्लोर में कलीसिया का आराधना का होगा, बीच में आपका रहने का होगा, ऊपर में आपका ऑफिस होगा। इधर बिजली का समस्या होने के कारण अंडरग्राउंड में जनरेटर, बड़ा जनरेटर फिट करेंगे ताकि बिजली का पूरा मकान एयर कंडीशन होगा। हम सात महीने में इसको कंप्लीट करेंगे। सामान कुछ अमेरिका से भी लाएँगे, जहाज, समुद्री जहाज में जो बाथरूम बाकी अच्छा चीजें आपको पूरा फिट कर देंगे। पूरा अमेरिकन मॉडल में बनाने का पूरा प्लान, बहुत अच्छा बाथरूम, बहुत बड़ा बाथटब वगैरह, बहुत नवीन। आप मुझे बोला आप प्रार्थना करो, हम शुरू करें। उस वक्त कंट्रैक्टर भी उधर खड़ा है, इधर ही है शिवनगर, बख्शीनगर के थोड़ा आगे शिवनगर में जो नहर के पास है उस इलाके। मैंने बोला मुझे प्रभु ने बोला नहीं ये ये मकान आपका लेना। वो बहुत उदास होकर आए। उन्होंने ठेकेदार को, ठेकेदार भी उधर है, सब ठेकेदार भी, उन्होंने बोला मैंने कुछ पैसा खर्च किया, खर्च किया तो मेरा, मुझे नहीं चाहिए, मैं नहीं लू, नहीं लूँगा। देखो कितना बड़ा मकान था, कितना करोड़ रुपया खर्च करने के लिए प्लान बनाया था। उसके बाद उसके चौदहवां दिन उन्होंने बोला देखो आपके लिए मैंने एक वान बुक किया है उधर, इधर ही जो टाटा एजेंसी में एक वान, वान में मेरा लेटने के लिए भी बिस्तरा भी है, बाथरूम भी है, छोटा ऑफिस भी, पूरा एयर कंडीशन वान। उसका भी नक्शा वगैरह दिया, ऑर्डर भी दिया, कुछ पैसा भी दिया। पूना में वो वान बना, बनेगा और दो हफ्ते के बाद वो वान आपके पास पहुंचेगा। उन्होंने उन्होंने बुक करके दस दिन हो गए थे, दस दिन या आठ दिन हो गए थे। तो उन्होंने बोला, तो जब ये मैंने स्वीकार नहीं किया, उनके दिल के अंदर आ गया ये वाहन मैं स्वीकार करेंगे। फिर मुझे वाहन का नक्शा लेकर बोला देखो ये वाहन मैंने इधर टाटा एजेंसी से बुक किया है, पैसा भी कुछ दिया है एडवांस बुकिंग के लिए जितना बोला, तो ये वाहन का क्या करूं? मैंने बोला मेरे साथ वह सेवक लूँगा, कुछ लूँगा, साइकिल भी नहीं है, मैं एयर कंडीशन वाहन में कैसा चलूंगा? है? वाहन भी। तो उन्होंने बोला हमने बहुत पैसा दिया है, तो मैं, आपने मुझे बोला कर नहीं दिया, आपने आप दिया है, मैं नहीं लूँगा।
लेकिन मैं तो वो बहुत निराश होकर चले गए। छह महीने के बाद स्टैनली जोसेफ उसी आदमी को अमृतसर में बुलाया। स्टैनली जोसेफ जो मेरे साथ रहेगा तर्जुमा, उसी आदमी को अमृतसर में बुलाकर कुछ पैसा लेकर उधर मकान बनाया। स्टैनली, मैंने बोलने का मतलब स्टैनली जोसेफ ये सारे मेरे साथ चौदह पंद्रह साल वचन का तर्जुमा करता रहा। पास्टर है केरला, इधर में बहुत जगह में पुराना लोगों को मालूम है, नया लोगों को इतना मालूम नहीं, पुराना लोगों को मालूम है। कुछ लोग स्टैनली जोसेफ को देखा हुआ लोग को इधर हाथ खड़ा करो, हाँ कुछ लोग स्टैनली जोसेफ को देखा है, हाँ। तो इतना देख, गोरा सा आदमी है, देखने से अच्छा है, अच्छा तर्जुमा भी करता था। पंद्रह सोलह साल मेरा तर्जुमा किया। वचन पूरा मालूम है उनको, मालूम है इस अमेरिका से आए हुए इस आदमी से am Samuel ने स्वीकार नहीं किया, दुखी से गया। लेकिन उन्होंने आपस में किस किसे लिए, चलो गेहजी की तरह उन्होंने क्या किया, चलो प्रभु का दास को नहीं चाहिए तो मैं थोड़ा कुछ लेंगे। तो वचन ज्यादा जानने से जानने से अब ठीक होंगे करके नहीं, am Samuel के साथ रहने से ठीक होंगे करके नहीं, शा, आ, आ, अपना समर्पण। अभी गेहजी का बात, एली, एलिशा का बात थोड़ा सा देखिए। एलिशा, एलिशा के बारे में उधर में आ, कुछ आ, एलिशा का एली, एलिया क्या करता रहा, आ, उसका आ, दूसरे राजा तीन का ग्यारह पढ़िएगा।
परंतु यहोशा
दूसरे राजा तीन का ग्यारह। हाँ,
परंतु यहोशापात ने कहा, क्या यहाँ यहोवा का कोई नबी नहीं है जिसके द्वारा हम यहोवा से पूछे? इस्राएल के राजा के किसी कर्मचारी ने उत्तर देकर कहा, हाँ, शापात का पुत्र एलीशा जो एलिय्याह के हाथों को धुलाया करता था, वह तो यहाँ है।
देखिए, हम टाइम देखने तक करीबन सत्रह साल तक एलिया का हाथ धुलाने का काम कौन करता था? एलिशा। तब एलिया मर गया, एलिया एलिया ऊपर उठा लिया गया, तो एलिशा को दोगुना शक्ति मिल गया। फिर भी उन्होंने असिस्टेंट पास्टर की तरह किसी को नहीं बता रहा, चुपचाप रह रहा।
तो यहोशापात ने पूछा, इधर में कोई नबी, कुछ नबी लोग आया लेकिन उन लोग उल्टा नबूवत किया। तब बोला और कोई है? तो बोला एक लड़का है, एक आदमी है, वो नबी नहीं बल्कि क्या करता था, नबी का हाथ धुला, तो असिस्टेंट नबी करके बताता नहीं था। तो जब आपका समर्पण ठीक होता तो अपने आप को बड़ा करने का मन आपको बिल्कुल नहीं होगा। ये बात मैं सिखाना चाहता हूं। जब आप अपने आप को सही तरीके से समर्पण करता है, अपना बड़ापन आप कहीं भी प्रकट करना नहीं चाहता। एलीशा, एलीशा के पास ताकत इतना आया है, चादर मारा तो योर्दान दरिया दोगा, देखो उन्हें, हाँ देखो मैं नबी बन गया, ऐसा नहीं, चुपचाप रह रहा था। तो मेरे प्यारों, प्रभु का कार्य आप वेदी पर कैसा अपने आप को रखते हैं, वचन जो जो समझते, प्रभु बिना व्यवस्था से मैं क्या करता हूं, अपने आप को वेदी पर रखता हूं। ऐसा वेदी पर रखने से ही प्रभु कार्य करता है। वचन सुनने से काफी नहीं, वचन आपको मालूम होने से। क्या गेहजी को वचन मालूम नहीं है? गेहजी को अच्छा नमूना मिला है नहीं मिला है? मिला है। गेहजी के सामने ही एलिशा बोला तुम्हारा कुछ भी मैं नहीं लूंगा। मैंने जैसा बोला, स्टैनली जोसेफ को अच्छी तरह, स्टैनली जोसेफ के सामने ही हो रहा है। am Samuel ने बोला कुछ भी नहीं चाहिए। अमेरिका से सारे लेकर आया, बहुत उदासी से गया। तो मकान जमीन सब। तो आपके अंदर में, आपके अंदर आने वाला उस शारीरिकता को आप ठीक तरह से नहीं करेगा तो आपको बर्बाद करेगा। अभी आप ये चार्ट में देखिएगा, दिखाई देता है ना? हाँ। यह है एक मुसाफिर, इसके अंदर में यह है पवित्र आत्मा, यह है पीतरी मनुष्यत्व। ये जो देख रहे हैं मनुष्य की आत्मा, यह है एक तलवार इधर दिखाया गया, यह तलवार, यह आपका प्राण, ये सफेद दिखाई दे रहे शारीरिकता, ये शरीर। तो इब्रानी चार का बारह थोड़ा पढ़िएगा, इब्रानी चार का बारह।
क्योंकि परमेश्वर का वचन जीवित और प्रबल और हर एक दो धारी तलवार से भी बहुत चोखा है और जीव और आत्मा को और गांठ गांठ और गुदे गुदे को अलग करके वार पार छेदता है।
आ, देखिए, आपके शरीर और प्राण के बीच में कौन रहता है? शारीरिकता। तो प्राण हमेशा किसको कब्जा करने में रहता है? अपना आत्मा को। आपका बुद्धि कहाँ रहता है? प्राण में। मैंने आपको पढ़ाया, याद होगा आपको। प्राण में क्या है? अपना बुद्धि है, निर्णय लेने का शक्ति है, भावना सब किधर में है? प्राण। आत्मा में क्या रहता है? संगति, आपका विवेक, हाँ, और अंतःकरण। अंतःकरण, अंदर क्या? दैट इज इंट्यूशन। तो आपके प्राण से आत्मा को क्या करना है? अलग करना। अलग करने का कैसा है? परमेश्वर का वचन का तलवार। इसका मतलब वचन आपको काट कर अलग करना है। अभी वचन कहते हैं अपने आप को त्यागना। वो तलवार किधर लगाना है? आपका प्राण और आपका आत्मा के बीच में। मैं त्यागना। पति, पत्नी, बच्चे, इन सबको क्या करना है? त्यागना है। ये तलवार आपके अंदर कार्य नहीं करता, काटता नहीं तो गेहजी की तरह आप पीछे हट जाएँगे। वचन जानने से काफी नहीं। आपके अंदर का ये शारीरिकता क्या करता है? प्राण और आत्मा के, प्राण और शरीर के बीच में रहकर खींचता रहता है। जय आप इधर पाना है। असली लड़ाई का जय किधर है? प्राण और शरीर के बीच में रहने वाला शारीरिकता को पूरी तौर से कंट्रोल करके नहीं, उनको क्रूस पर डाल कर रखना, उसको पिंजरा में डाल कर रखना। कंट्रोल करता इसको ऐसा पकड़े रहने का नहीं, उसको एक पिंजरा बना के रखना, वो पिंजरा में ही रहना। उसका मतलब जो उनको कहीं आराम से घूमने का मौका नहीं, तुम्हारा मर्जी पूरा नहीं हो तो पिंजरा में ही पड़ा रहेगा। उनके ऊपर थोड़ा सा भी तरस नहीं खाना। मैंने बोला, कल बोला है, ये शारीरिकता एक अच्छा स्मूथ मुलायम, छूने से इतना अच्छा लगने वाला सांप है।
उनका सिर पहले दिखाई नहीं, उनका सिर आपको दिखेगा भी नहीं, लेकिन जब काटेगा तब भी आपको लगेगा ओ इतना अच्छा, इतना प्यारा। अच्छी तरह इधर सुनना आप लोग, आज आप थोड़ा सा आगे वचन में थोड़ा आगे जाना है, थोड़ा सा और प्रार्थना करें। प्रभु मुझे बोल रहा है ये बातें आपको सिखाए। देखो शारीरिकता ऐसा है, मैंने बोला वो सांप ऐसा है, बहुत अच्छा लगेगा। कैसा लगेगा? वो सांप को कोई आप पकड़ के देखे, इतना सिल्क कपड़ा होता है ना, है? सिल्क कपड़ा ऐसा पकड़ के सांप को थोड़ा सा गोदी में रख रख लो, बहुत अच्छा लगता है, बहुत मुलायम। आप लोग डर के कारण उसको पकड़ते नहीं होंगे, अभी कभी मौका मिलता तो पकड़ देखो तो बहुत प्यारा लगेगा। मेरे प्यारों, हमारा शारीरिकता इसी मतलब बहुत प्यारा है। उसको जेल में डालने के लिए आपको मन नहीं होगा। बहुत मीठा लगता है, बहुत स्वादिष्ट लगता है, बहुत अच्छा लगता है। उसको जेल में डालना बहुत बहुत मुश्किल है, मन नहीं लगेगा, क्योंकि उससे आपको मन को अच्छा लगता है, कान को अच्छा लगता है, आंखों को अच्छा लगता है, जीभ को अच्छा लगता है, चूड़ने से अच्छा लगता है। फिर कैसा छोड़ू उसको? कितने इधर ही देख ले, इधर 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 देखे, कोई नीचे ना देखे। शारीरिकता बहुत ही अच्छा है और इतना सुख देता है वो, इतना आनंद देता है, तो उसको छोड़ना बहुत ही मुश्किल है, आराम नहीं। इतना खुशी देता है, इतना तसल्ली तो हो, कितना अच्छा है। मुझे पास शरीरता के लिए बताने के लिए कोई चीज भी समझ लो, ये है कितना अच्छा लगता है। ये तो थोड़ा रफ है, हाँ हाँ ये दे दो, हाँ हाँ ठीक है, ये देखो, ये तो ये भी थोड़ा सा रफ है, लेकिन शारीरिकता इतना मुलायम है, इतना अच्छा लगता है। जीभ के लिए भी कभी टेस्टी लगता है, आंखों के लिए देखने के लिए अच्छा लगता है, सुनने के लिए भी बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही प्यारा है। आपका पति से भी प्यारा है, आपका बेटे से भी प्यारा है, आपका माँ से भी प्यारा है। सबसे ज्यादा प्यारा कौन सा है? अपना शारीरिकता। देखो, और फिल्म देखे रहेगा तो कितना अच्छा है, सब भूल जाएंगे, नींद भी खत्म हो जाएगी, कितना अच्छा फिल्म देखो है? या कुछ खाने का, या कोई एक भाई या बहन के थोड़ा सा हाथ, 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 डरो मत, थोड़ा सा हाथ पकड़े रहने से कितना अच्छा लगता है, ओ, कितना मीठा रहता है, कितना अच्छा लगता है। नहीं तो थोड़ी देर ऐसा देख के रहता, ओ कितना अच्छा लगता है। यह शारीरिकता बहुत मीठा है, बहुत ही। ये ये सांप, इसको आप गले में भी डालने के लिए आपको अच्छा लगेगा, सिर में भी रखने के लिए अच्छा लगेगा। आपने कुछ लोग कोई कम से कम ये टेलीविजन में भी देखे होंगे, बड़ा सांप को लेकर गर्दन में शरीर में डालते हैं, हैं? आप देखे कोई लोग कैसा डालते हैं, उस व्यक्ति को पूछ रहे वो बोलते हैं तो बहुत सिल्क से अच्छा लगता है भाई। शारीरिकता इतना अच्छा है, लेकिन उसको थोड़ी देर उसका वो आपको कहाँ ले जाएगा, वो सांप आपको कहाँ ले जाएगा, ये बात आपका मन के अंदर आएगा तो फिर आपको मालूम हो जाएगा इसको मैं सूली पर डालना है। तो सूली पर डालने पर नहीं तो भी फिर भी आपको जाकर थोड़ा सा हाथ लगाने के लिए, इतना देर तक हाथ लगाता, इतना नरक, और एक बार जाकर क्या करते हैं, आग लगे थोड़ा सा चूम लेते हैं उसको। मेरे प्यारों, इस शारीरिकता को जीतना ही आपका सबसे बड़ा लड़ाई है, आपके सबसे बड़ा लड़ाई। ये शारीरिकता को गलाती पांच का चौबीस पढ़िएगा, गलाती पांच का चौबीस।
और जो मसीह यीशु के हैं, उन्होंने शरीर को उसकी लालसाओं और अभिलाषाओं समेत क्रूस पर चढ़ा दिया है।
हाँ। आ, शरीर का जगह में फ्लश, शरीरता को लालसा और है अभिलाषा और लालसा, उनका अभिलाषों के साथ क्रूस पर चढ़ाया है।
अभिलाषाओं
तो मेरे प्यारों, ये ये प्यारा चीज को आपको क्या करना पड़ेगा, है? इसको क्रूस पर चढ़ाना है। ये है, इसके लिए मुश्किल हो जाता है। ये प्यारे चीज को देखने से, इधर भी देखने से सफेद पेंट में दिख रहा है ना, अच्छा लग रहा है ना, बाकी रंग वगैरह इतना अच्छा नहीं लगे, ये तो बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन जहर किसमें है, है? उसी के अंदर है मेरे प्यारे। इसके लिए कितना प्यारा रहता है, ये मुझे बर्बाद करने वाला है, इसको मैं क्या करूंगा।
नहीं तो आप भी गेहजी की तरह एलिशा के पास रहने वाला या यीशु के पास रहने वाला चेला इस्करियोत यूदा तक, पौलुस के साथ रहा दे-, देमास, देमास प्रभु की से पौलुस के साथ, वो भी क्या किया, दुनिया को प्यार करके चले गया। इसलिए हम, आ, देते हैं हड्डियों के ढेर, हैं? कौन से? हाँ, हाँ, गाओ, गाओ। हाँ,
मुझसे बड़े भक्त ताकत वाले गिर पड़े इस रणभूमि में। मुझसे बड़े भक्त ताकत वाले गिर पड़े इस रणभूमि में। देखता हूँ मैं उनकी हड्डियों के ढेरों को, प्रभु की कढ़ाई उन पर जो गिर पड़े। देखता हूँ मैं उनकी हड्डियों के ढेरों को, प्रभु की कढ़ाई उन पर जो गिर पड़े। या तू ही खुदावंद, हम करूँ मैं तेरी स्तुति के योग्य तेरा नाम है। या तू ही खुदावंद, हम करूँ मैं तेरी स्तुति के योग्य तेरा नाम।
मैं अभी आप मेरा थोड़ा आता हूँ। मैं ए am Samuel या captain Samuel करके बोलने से अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, दुनिया भर के सारे क्रिश्चियंस जानते हैं, हाँ, थोड़ा लोग नहीं। जब मुझे एटुमानु, अ, रवि पेरूर में जेल में, अ, मुझे मार के जेल में डाला था, अमेरिका से अमेरिकन कांग्रेस में बात करके उधर से दो सेनेटर मुझे इंटरव्यू करने के लिए अमेरिका से केरला में आया। अ, अमेरिका का पेपरों में भी आए थे। अ, तो मैं इधर में छोटा किराए मकान में ऐसा आप लोगों के बीच में, थोड़ा लोगों के बीच में रहते समय आप ये नहीं सोचना मैं एक छोटा सा सेवक है। मैं अपने आप को त्याग कर, त्याग कर, त्याग करके इस हालत में लाया है अपने आप को। अमेरिका में भी मैं टेलीविजन में प्रचार करते थे, एक बार नहीं कही। और अमेरिका में भी कितने बार न्यूज मीडिया लोग मेरे पीछे आते थे, कहीं नीचे तो बड़ा बड़ा ट्रक वगैरह लेकर आते थे।
अपने आप को त्याग कर, त्याग कर, ये शैतान की ये सारे योजना को इसका फल क्या है करके छोड़कर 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 मैं अपने आप को छोटा करके, छोटा करके ये इधर बैठे हैं। इसके पीछे कितना है। मैं एक, एक बात आपको बताना चाहता हूँ, करीब आज से बीस, करीबन बीस साल पहले की बात होगा, बीस साल होगा। अम, केरला में हम बहुत बड़ा एक कुंभनाड कन्वेंशन पेंटिकोस्टल लोगों का बड़ा एशिया का, उधर उसमें सोमवार से लेकर इतवार का पूरा दिन रात का प्रचार मैं ही करता रहा। उन लोग बोला ये इस साल कन्वेंशन am Samuel का कन्वेंशन जैसा होता। उसके बाद चौदह दिन का तिरुवल्ला में मीटिंग था। उस वक्त में ये वर्ल्ड पेंटिकोस्टल कॉन्फ्रेंस का, अ, कोऑर्डिनेटर भी आए थे, वर्ल्ड पेंटिकोस्टल सारे दुनिया का। बहुत अच्छा प्रचार था, बहुत इतने लोग आए थे। तो वर्ल्ड पेंटिकोस्टल कॉन्फ्रेंस उन्होंने आकर गला लगा बोला अगला साल का वर्ल्ड पेंटिकोस्टल कॉन्फ्रेंस में आप मुख्य प्रचारक होंगे। मैंने बोला देखो प्रभु का मर्जी। तो उस इतवार मैं एक कलेक्टर के घर में आराम कर रहा था, कलेक्टर मताई, सी के मताई, उनका कार, उन्होंने कार, उनका एक बड़ा मकान था, बहुत बड़ा कोठी, मैंने मेरे लिए उन्होंने, मैंने कई बार उधर में जाकर रहा है और हमारा टीम के लोग भी कई बार उधर जाकर, पुराना टीम के लोग उधर जाकर रहे थे। उन्होंने बोला पास्टर ये कमरा आपके लिए है, जब भी आप आए तो देखने तो इतना, उनका बेटा इंग्लैंड में रहता है, वो कलक-, खुद कलेक्टर है, तो आपको मालूम है कितना उनका, अ, औहदा वगैरह कितना होंगे। तो उधर रह रहा था। तो इतवार के शाम का मीटिंग, आखिरी चौदह दिन मीटिंग में शाम को मीटिंग खत्म होने के बाद मैं <clears throat> उधर बिस्तरे में आराम कर रहा था। तो ग्यारह बजे से ज्यादा हो गया, लाइट ऑफ किया, तो क्योंकि हमेशा ये टेलीविजन, टेलीविजन का, ये वीडियो का लाइट, बाकी फ्लड लाइट वगैरह होता है, तो मैं लाइट ऑफ करके रहे तो मैं देखा मेरे कमरे में एक बहुत बड़ा पहाड़ दिखाई दे रहा है, बहुत बड़ा कमरा पूरा भरा हुआ है। उस पहाड़ के ऊपर लिखा पॉपुलैरिटी माउंटेन। पॉपुलैरिटी माउंटेन का हिंदी में क्या बोल सकते हैं? हैं? हाँ, प्रसिद्धि का पहाड़, प्रसिद्धि, पॉपुलैरिटी माउंटेन। उसका ऊपर मैं खड़ा हूँ, सबसे ऊपर।
तो उधर से मैंने देखा तो अगला कदम रखे तो बहुत बड़ा खाई है, तो उसके ऊपर पहुँच गए। मैं डर गए, देखो अभी इतना ऊपर पहुँच गए, सारे लोग मुझे तारीफ पेपरों में आ रहे हैं, इधर में आ रहे हैं, सब आ रहे हैं। अमेरिका में मैं प्रचार करते हुए अमेरिका में पेपर मेरा फोटो, फोटो डालकर उन लोग पब्लिश करते थे, am Samuel India का ऐसे ऐसा ऐसा करते थे। मेरा फोटो भी कभी कभी फ्रंट पेज में भी आते थे। तो इतना पॉपुलैरिटी हो गया। मैं एकदम बिस्तरे से नीचे आकर प्रभु के सामने घुटना में बैठ गया। प्रभु मुझे ये पॉपुलैरिटी नहीं चाहिए। मैं घंटों तक रोता रहा, प्रभु कैसा इसमें से निकल आ जाऊँ। तो एक छोटा सा पगडंडी फुटपाथ ऊपर से नीचे को आ रहा है, ऊपर से एक छोटा सा, उसमें लिखा है निंदा बदनामी का रास्ता, way of allegation and blame. मैंने घुटना में रोते रोते बोला, प्रभु मुझे पहाड़ के ऊपर नहीं रहना, मुझे क्या आना है, निंदा बदनामी के रास्ते से नीचे उतरना है। ऐसा प्रार्थना करके, प्रार्थना करके मैं नीचे उतर।